नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक खूबसूरत चेहरे का आकलन उसके भरे भरे गालों से ही होता है और अगर हमारे यही गाल भरे भरे ना होकर पिचके हुए अंदर की तरफ धसे हुए हों तो यही हमारे चेहरे की सुंदरता को ख़राब कर देते हैं। इसके कारण हमारे चेहरे की हड्डियाँ भी दिखाई देने लगती हैं और इस कारण इंसान काफ़ी दुबला पतला नज़र आने लगता है और pichke gaal होने के कारण हमारे चेहरे की रौनक भी गायब हो जाती है। दोस्तों, यूँ तो पिचके हुए गालों के कई कारण होते हैं, लेकिन इनमें से जो मुख्य कारण माने जाते हैं वह है चेहरे की मांसपेशियाँ का कमज़ोर होना या फिर हमारे शरीर के डाइजेस्टिव सिस्टम का सही से कार्य न करना, खान पान सही तरीके से ना लेना और बहुत ही ज़्यादा धूम्रपान करना। लेकिन दोस्तों, कारण चाहे कोई भी हो, आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाली हूँ जिसके कुछ ही दिनों के इस्तेमाल के बाद आप अपने पिचके हुए गालों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं और अपने दुबले पतले शरीर के कारण भी अगर आप दुखी हैं तो यह नुस्खा आपके वजन को भी बढ़ाने में आपकी मदद करेगा। दोस्तों, इस नुस्खे के लिए हमको चाहिए यष्टिमधि पाउडर। दोस्तों, ये पाउडर आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर या पतंजलि स्टोर पर आराम से मिल जाएगा। और दोस्तों, इस नुस्खे की खास बात यह है कि यह एक आयुर्वेदिक नुस्खा है और जैसा कि आप जानते हैं, आयुर्वेदिक नुस्खे का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि इसको हमको कब, कैसे और कितनी मात्रा में लेना है। उपाय जानने से पहले उसका सही मात्रा में जानना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। तो दोस्तों, शुरुआत में आपको इसे दिन में दो बार खाना खाने के बाद आधा आधा चम्मच दूध के साथ लेना शुरू करना है। अगर आपको पाँच से छः दिन के इस्तेमाल से कुछ अच्छा रिजल्ट ना दिखे तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ इसकी मात्रा को बढ़ाकर दिन में दो बार एक एक चम्मच दूध के साथ कर देना है। और याद रखें दोस्तों, जब आपको लगे कि आपके गाल खूब भरे भरे गोल मटोल हो चुके हैं तो आप इसका सेवन करना बंद कर दें। और दोस्तों, डेली रूटीन में आपको अच्छी से अच्छी डाइट लेनी है और अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो इसको बिल्कुल ही बंद कर दें। गुटखा खाना बिल्कुल ही बंद कर दें, क्योंकि किसी भी दवा का असर जब भी होता है जब उसका ठीक से परहेज किया जाता है। और दोस्तों, अगर इस नुस्खे के साथ साथ आप मेरी बताई गई कुछ एक्सरसाइज को करते हैं तो आपको इसका बहुत ही जल्दी शीघ्र रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो वो एक्सरसाइज कब करनी है, कैसे करनी है, उसके लिए मेरी अलग से एक वीडियो है जो कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। इस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस उपाय से आपके गाल जल्द ही भरे भरे हो जाएंगे। तो दोस्तों, मेरी वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम इस चैनल पे ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहते हैं।